नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कोमल गुपता आपका अपना नौ साल पुराना सबसे भरोसे मन नमबर वन न्यूस चैनल वॉइस टीवी यूपी और हमारा नया चैनल वी भारत में आपका बहुत स्वागत है खबरे सबसे पहले और सबसे तेज देखने के लिए वी भारत चैनल को सबस्क्राइब कीजिए चलिए खबरों की तरफ चलते हैं यह खबर है फिरोजाबाद से फिरोजबाद के सरकारी मेडिकल कॉलेज के महला एवं शिशुची किस साले में HIV पॉजिटिव महला डिलिवरी के लिए आई गर्बवती महला को 6 गंटे नहीं मिला इलाज बाद में डिलिवरी के बाद बच्चे की हुई मौत परिवार जनों ने लगाया लापरवाही कारों कहा HIV पॉजिटिव की वज़़ा से नहीं मिला थैलाज मेडिकल कॉलेज की प्रिंसिपल ने आज हॉस्पिटल पहुँचकर कहा जाज के बाद की जाएगी कारवाही बता दें आपको फिरोजबाद का सरकारी मेडिकल कॉलेज लापरवाही के चलते आए दिन चर्चा में रहता है और एक कीस नवंबर को तो लापरवाही की हद ही हो गई जब एक बच्चे की जान चले गए दरसल पूरा मामला एक गर्ववती महिला का है जिसकी डिलिवरी होने के लिए उसे सरकारी मेडिकल कॉलेज के महिला वर शिशु चिकिस साल है सो शैया में भड़ती कराए गया जब वहां के स्टाफ और डॉक्टर ने उसकी रिपोर्ट देखी क्यूंकि वह HIV पॉजिटिव थी 6 घंटे के बाद उसकी डिलिवरी की गई तब उसके बच्चे का जनम हुआ लेकिन डिलिवरी में देरी के कारण बच्चे की हालत नाजुक थी और कुछी देर के बाद बच्चे ने दम तोड़ दिया बच्चे की मौत को लेकर परिवार वाले आरूप लगा रहे हैं कि ऑस्पिटल की लापरवाही और मरीज HIV पॉजिटिव था इसलिए उसका इलाज समय पर नहीं किया गया उसी वज़े से बच्चे की मौत हुए 21 नवंबर को स्वास्ते विभाग के अधिकारियों से बात करने की कोशिश की तो कोई कैमरे पर बोलने को तयार नहीं था आज जब मेडिकल कॉलिश के प्रिंसिपल संगीता अनेजा ने महिला वस्षिशुचे की साले और आने जगे का निरिक्षर किया उसके दोरान मेडिया ने उनसे सवाल पूछा तब उन्होंने कहा इसमें जाज की जा रही है जिसने भी लापर वही की होगी उसके खिलाफ सक्तिकारे वही की जाएगी अब आप बाया तो इन्होंने हाथ नहीं लगाया बच्ची को बच्ची मेरी ऐसी मतलब पलंग पर वाँ बेच वे तरप्रती रही है जी तो हमें नी भी नहीं मालम क्यों नहीं लगाया अब जी तो बदाएंगे पर कचू बात होए तो नहीं लाएंगे पूरा यानी तीन मजे से लेकर रात के आठ बज गई हान नहीं लगाया ना कोई इन लगाया ना कोई बोतल लाई कुछ भी नहीं और इनके जे लोग चली गए तब जूसर डिपार्ट के आये मैंने इनको सर्दाजी को फॉन किया मैडम को तब मैडम आई तब इन्होंने मे सब्सक्राइब कर आए तो सब्सक्राइब कर आया था डिस्टिक ऑस्पिटल में उसकी बाद स्टेचर पर मरीज को लिटाने के बाद किसी भी स्टाप ने ना उसका पीवी किया ना उसको टच किया जब कर उसका बच्चा फशा हुआ था उसकी बाद तीन बजे से करीवन नौ बजे तक बच्चा फशा रहा और महला तडपती रही किसी ने उसको टच नहीं किया बुले इसको बीमारी है सब को लगेगी और उसकी बाद बच्चा फशे फश इसको भृते करने में किस तरह की परिसानी हुई हंगामा भी हुआ और इसके एक बिच्ची के मौत भी तो हैच हाईवी वाला पेशंट हमारे हॉस्पिटल में 3-3,30 दित करीब आया था तब तक इसी के सग्यान में नहीं था उसके साथ वालों नहीं नहीं बता था फिर भी आते ही उस पेशंट की जो अभी मैंने स्वेम आंकर जैसे मेरे सग्यान में आया, मैं स्वयम आई थी गाईनी डिपार्टमेंट और मैंने सबसे खुद भी बात किये, इक इंक्वेरी कमेटी भी सेट अप कर दिया है, उसमें जो भी निज़ पेपर में निकला है, तो उस पर एक इंक्वेरी कमेटी बना दिया है, सीएमस का और ए किसी को मालूम नहीं था, पर रूटीन पेशन की तर उसकी सब जांचे करी हूँ, उसके बाद चार बज़े इन लोगों को मालूम पड़ा, जो अभी पूरी इंक्वेरी चल रही है, तो उस समय भी चार डॉक्टर्स हमारे एक्चुली डियन बी स्टार्ट हो गया है, तो च अगर जिसकी लापरवाई होगी, उसको कठोर से कठोर, उसके लिए डंड के लिए संस्तुति कर दी जाएगी, और एक्शन लिया भी जाएगा, इसमें कोई मरीज की इलाज में और मरीज को एटेंड करने में कोई भी लापरवाई बढ़ती नहीं जाएगी. मा बनना दुनिया का एक खुबसूरत एसास है, इसका ख्याल रखने के लिए, नौ महीने आपको कम्प्लीट केर देने के लिए, आ गया है उम्मा प्रेग्डिनसी केर. ओमा आपका और आपके बच्चे का पूरा ख्याल रखेगा, आप घर बैठे भी हमें संपर्क कर सकते हैं. 24-7 आपकी सुविदा हमारी संतुष्टी. बस कॉल कीजिए 8954-000174 पर.